तो अभी हम बात करेंगे अगर किसी भी जातक का 4th Lord 11th House में बैठा हुआ है तो क्या रिजल्ट हो सकते हैं। 4th Lord का 11th House में बैठना, ये जातक इस प्रकार के जो जातक होते हैं काफ़ी ज़्यादा मेटरलिस्टिक अप्रोच वाले होते हैं जीवन में। तो इनकी जो आशाएं हैं, इनकी जो इच्छाएं हैं वो बहुत जल्दी पूरी होती है कभी-कभी। अब आपको ये चेक करना पड़ेगा आपका 4th Lord जब 11th House में बैठा हुआ है तो 11th House में जो राशि है वो कौन सी राशि है। अगर 4th Lord के लिए वो मित्र राशि है या वहाँ जाकर 4th Lord उच्च का हो रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है। अब मेन बात यह है कि वो आपके पंचम भाव को भी देखता है, तो पंचम भाव को देखने की वजह से एक तो आपकी जो माता है, माता का सपोर्ट आपको हमेशा रहता है, माता आपको बहुत ज़्यादा चाहने वाली होती है। साथ ही साथ माता के सपोर्ट से आप अपने जीवन में फाइनेंशियल जो प्रोग्रेस है वो करते हैं हमेशा। और जब भी 4th Lord आपका 11th House में होगा आपका नेटवर्क सर्कल बहुत ज़्यादा होगा। और ये नेटवर्क सर्कल आपने जहाँ पे जन्म लिया है, जिस कस्बे में आपने जन्म लिया है, उस कस्बे में सबसे ज़्यादा हो सकता है। अब जब भी इस तरह की स्थिति होगी तो आपको ये प्लेनेट देखना पड़ेगा कौन सा प्लेनेट है, और उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका नेटवर्क सर्कल जिसमें कौन-कौन से किस तरह के लोग होंगे। तो हो सकता है अगर किसी का, अगर मान लीजिए 4th Lord अगर सूर्य है जैसे, और हम अगर ये माने कि 4th Lord जाके और 11th House में बैठ रहा है तो बहुत ज़्यादा वीआईपी लोग या राजनीति से जुड़े हुए लोग या बहुत बड़े अफसर जो सरकारी पदों पर है, बहुत बड़े-बड़े लोग आपके नेटवर्क सर्कल में शामिल हो सकते हैं। तो अब मेनली आपका जो नेटवर्क सर्कल है वो आपके ऊपर काफ़ी ज़्यादा इम्पेक्ट डालता है। आपकी सोच, आपका जीवन में आगे बढ़ने का तरीका, आपके काम करने का तरीका, ये सब आपके 4th Lord से भी अब डिसाइड होगा। इसी तरह से आप कितना पैसा बचाना चाहते हैं, आपको पैसे कहाँ-कहाँ से मिल सकते हैं, आप पैसे को कैसे एक्यूमुलेट कर सकते हैं। अब मान लीजिए कोई बहुत ज़्यादा फायरी प्लेनेट है 4th Lord और वो जाके अगर 11th House में बैठेगा तो जातक का मुख्य उद्देश्य किसी ना किसी तरह से धन कमाना, अपनी इच्छाओं को पूर्ण करना, ये सब होगा। और हो सकता है जातक कुछ गलत तरीके भी इस्तेमाल करे। अगर आपका 4th Lord 11th House में जाके नीच का हो रहा है या फिर आपका 4th Lord जाके उच्च का हो रहा है लेकिन वहाँ पे कोई क्रूर ग्रह का प्रभाव है तो 4th Lord का जनरली आपके 11th House में जाना, ये आपके पास हमेशा धन आता रहेगा किसी ना किसी तरीके से। आप किसी से सहायता मांगेंगे तो भी आपको पैसा मिल जाएगा, भले आप उस पैसे को कभी-कभी समय पर वापस नहीं लौटा रहे तो भी। तो 4th Lord का 11th House में जाना वैसे हम काफ़ी अच्छा मान सकते हैं। कभी-कभी यहाँ पर आप अपना जो पैसा है वो लूज़ भी कर देते हैं, खो भी देते हैं, क्योंकि आपके नेटवर्क में कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जो आपके पैसे का फ़ायदा उठा सकते हैं और कभी-कभी आप अपने नेटवर्क वालों का ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो यहाँ पर मेनली जो आपका सोच है, अप्रोच है, वो ज़्यादातर धन पे फोकस्ड नहीं होना चाहिए। आपको सबके भले के लिए सोचना चाहिए और एक जनरल तरीके से, सामान्य तरीके से ही आपको धन कमाने के लिए सोचना चाहिए।
अब जब भी आपका 4th Lord 11th House में जा रहा है तो आपको 11th House Lord देखना पड़ेगा कैसी स्थिति में। अगर आपका 11th House Lord बहुत ही अच्छी स्थिति में है तो फिर आप अपने जो प्राप्त हुए पैसे हैं, जो आपके कमाए गए पैसे हैं या आपने कहीं से लाभ प्राप्त किया है, उस पैसे से बहुत कुछ जीवन में कर पाएंगे। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो हो सकता है आपका जो 11th Lord है वो अच्छी स्थिति में नहीं है। तो ये आपके धनवान होने और प्रॉपर्टी वगैरह प्राप्त करने, धन वगैरह प्राप्त करने के लिए अच्छी स्थिति बनेगी। और आपके पास जो पैसा है उससे आप अपनी जो पीस ऑफ माइंड है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। आप लग्जरियस चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा खरीद सकते हैं। आप कोई प्रॉपर्टी वगैरह या इस प्रकार का कोई अपना घर वगैरह, गाड़ी वगैरह, ये सब बहुत अच्छे से खरीद सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार। तो अब आपकी आशाएं, आपकी इच्छाएं, मनोकामनाएं पूरी होंगी या नहीं होंगी, ये आपके 11th Lord पर भी डिपेंड करेगा, क्योंकि वो आपके 4th Lord का डिस्पोजिटर भी है। और अब आपको ये चेक करना पड़ेगा आपका जो 4th Lord है वो और कौन से भाव का स्वामी है। हो सकता है आपका जो 4th Lord है वो सप्तम का भी स्वामी हो, तो फिर अगर सप्तम का स्वामी है तो आपको फिर बिजनेस से इनकम होने, बिजनेस चालू करने के लिए सोचना चाहिए। और इस प्रकार से आप जब भी आपका मान लीजिए 4th Lord अगर सेवन्थ का भी स्वामी है तो आप अपने बिजनेस में बहुत ज़्यादा लोगों को शामिल कर सकते हैं। आप किसी से पार्टनरशिप करेंगे तो अच्छा रहेगा, आप हमेशा अपने बिजनेस को एक्सपांड कर सकते हैं। तो ये काफ़ी सारी स्थितियां ऐसी बनेंगी कि आपको जो 4th Lord है 11th में जाने से ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा देगा। और अब आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि आपका जो 4th Lord है वो आपके पंचम भाव को भी देखेगा। वहाँ से पंचम भाव को देखने की वजह से एक तो आपकी जो एजुकेशन होगी, आपकी एजुकेशन काफ़ी अच्छी हुई हो सकती है, बहुत अच्छे तरीके से आपने शुरुआत में पढ़ाई करी है। और वो जो आपका 4th Lord जो पंचम भाव को देखेगा तो आपकी जो आर्टिस्टिक जो टैलेंट है वो और आपकी स्टडी दोनों को वो कनेक्ट करेगा। और हो सकता है आपका व्यक्तित्व भी काफ़ी ज़्यादा करिश्माई हो, आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी वाले व्यक्ति हों, बहुत ज़्यादा क्रिएटिव वर्क करने वाले हों, तो इससे आपको और फ़ायदा होगा, इससे आपका धन और ज़्यादा बढ़ेगा और आप जल्दी जीवन में प्रोग्रेस कर पाएंगे, अपने जीवन में जल्दी अपनी इच्छाओं को पूर्ण कर पाएंगे। तो जब भी इस तरह की जो स्थिति बनती है ये आपके लिए काफ़ी अच्छी साबित होती है। अब यहाँ पर आपको ये चेक करना पड़ेगा 11th House पर कौन-कौन से ग्रहों की दृष्टि पड़ रही है। अगर मान लीजिए कोई भी बहुत ज़्यादा मैलेफिक प्रभाव पड़ रहा है और आपका जो 11th Lord है वो अच्छी स्थिति में नहीं है, तो फिर हो सकता है बहुत सारी बाधाओं के बाद आप पैसा कलेक्ट कर पाएंगे, अपने धन को मैनेज कर पाएंगे और कभी-कभी आपके जो दोस्त हैं वो आपके साथ चीटिंग भी कर लेंगे। तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा एक बहुत महत्वपूर्ण प्लेसमेंट हम इसको मान सकते हैं जब किसी का भी 4th Lord अगर 11th House में जा रहा है तो। तो कुछ इस प्रकार से आप अपने चार्ट में चेक कर सकते हैं।